नमस्कार बागवान भाइयों, एक बार फिर से मैं आप सभी का अपने YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं डॉक्टर Kesang Negi बागवानी विभाग में कार्यरत हूँ। जैसे आप सभी को अवगत है, हम हर एक एपिसोड में किसी बागवानी से रिलेटेड टॉपिक पे बात करते हैं। तो आज हम बात करेंगे, आजकल मुझे जो है व्हाट्सएप में बहुत सारे मैसेजेस और फ़ोटोज़ आ रहे हैं बागवानों के द्वारा कि उसमें ये पूछ रहे हैं कि उनके सेब के पत्ते में कौन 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 सी बीमारी लगी है। तो मैं आज जो है आप लोगों को डिफरेंट तरह के सेब के पत्ते दिखाऊंगा, जिसमें जो है बहुत अलग अलग तरह के जो है बीमारियां जो आजकल सेब के पत्ते पौधे में लगते हैं। तो आज हम इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं ताकि हमारे बागवान भाइयों के जो कन्फ्यूज़न है वो क्लियर हो सके और अपने बगीचे में जो है वो डिफरेंट जो फंगल बीमारियां आजकल लग रही है उसको जो है identify कर सके। बागवान भाइयों, आज का हमारा पहला सैंपल है Alternaria leaf spot. Alternaria leaf spot को आप कैसे पहचानेंगे? जब आप अपने सेब के पौधे के पत्ते में देखेंगे कि उसमें अगर ब्राउन कलर का धब्बा लगा हो और ये सर्कल राउंड शेप में होता है तो आप पहचान सकते हैं कि Alternaria leaf spot ने जो है ये पत्ते को जो है अटैक कर रख कर दिया है। बागवान भाइयों, और चलिए हमारा आज का दूसरा सैंपल है Marsonina Blotch. Marsonina Blotch को कैसे पहचानेंगे? ये आप अपने पत्तों में देख सकते हैं, ब्लैक कलर का धब्बा सा होता है और बाकी जो इसका एरिया है वो धीरे धीरे जो है पूरा येलो कलर में बदल जाता है और जिससे जो है पत्ता टाइम से पहले ही जड़ जाता है। तो इसको आप जो है Marsonina Blotch के अटैक समझ सकते हैं। मार्सोनिना और अल्टरनेरिया में आप कैसे डिफरेंस कर डिफ, कैसे डिफरेंस कर सकते हैं? अल्टरनेरिया में देख सकते हैं आप जो है रेड कलर के सर्कुलर जो है धब्बे से पड़े होते हैं पत्ते के ऊपर, और Marsonina Blotch में जो है काले रंग के बड़े बड़े धब्बे होते हैं और जो बाकी जो लीफ का हिस्सा है वो पूरा येलो कलर का हो जाता है। तो आप जो है इस तरह से इनको identify कर सकते हैं। और हमारा तीसरा सैंपल है Powdery Mildew, क्योंकि आजकल जो है इसकी बहुत सारे शिकायत आ रही है। तो बागवान भाई, अगर आप अपने सेब के पौधे में जो ये वाइट कलर का चूना सा दिखे तो आप समझ सकते हैं ये Powdery Mildew का जो है अटैक हो रखा है आपके सेब के पौधे में। तो आप इसकी जो है आसानी से पहचान कर सकते हैं। और चौथा हमारा सैंपल है आज का Scab. Scab क्योंकि आजकल जो हमारा जिस तरह का क्लाइमेट है, गर्मी भी है और साथ में बारिशें भी रोज़ हो रही है, तो इससे जो है बहुत ज़्यादा सूटेबल रहता है Scab के लिए। तो आप जो है Scab की जो है, Scab का विशेष ध्यान रखें। ये जो है बिल्कुल काले काले से धब्बे के लीफ की जो ऊपरी सतह की और निकला होता है, जिससे आप उसको जो है identify कर सकते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट सैंपल है वुली एप्पल एफिड, जिसको जो आप रुई के नाम से भी जानते हैं। इसको आप आसानी से पहचान सकते हैं। ये रुई की तरह जो है वाइट कलर का होता है, जो आप सेब की टहनियों के ऊपर आसानी से देख सकते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट सैंपल है Scale सेन ओ Scale. ये जो है हमारे सेब के टहनियों की ऊपर वाइट कलर के डॉट डॉट स्पॉट देख सकते हैं, जिसको आप आसानी से पहचान सकते हैं। और ये जो बाद में काला ब्लैक कलर का हो जाता है और पूरे जो है ये टहनियों पे फैल जाती है। और आजकल जो हमारे पास दो ऐसे सैंपल्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, जो हमारा वायरल डिजीज़ है, एप्पल Mosaic Virus और chlorotic apple virus. Apple mosaic virus को हम कैसे पहचानें? इसमें जो है पत्ता
पत्ता मुड़ने लगता है और साथ में जो है पत्ते जो है येलो कलर के होने लगते हैं। और Chlorotic Apple Virus में क्या होता है कि पत्ते में जो है कर्लिंग ऑफ Leaves होती है और साथ में जो है ब्लैक कलर के इसमें धब्बे से पड़ते हैं, जिससे आप उसको identify कर सकते हैं। बागवान भाइयों, अभी तक जो है हमारे वायरस के ऊपर कोई भी अभी दवाई जो है बना नहीं है, तो आप जो है फालतू के जो मार्केट से दवाई लेके इसको स्प्रे करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये जो हमारा पूरा वेस्टेज ही है, इससे कोई लाभ नहीं होगा आपको। तो बागवान भाइयों, आप इस तरह से जो है आप अपने सेब के बगीचे में जो इन symptoms को पहचानें और किस कौन सी बीमारी लग, लगी है और लगने की संभावना है, तो उसके अकॉर्डिंग जो आप अपना स्प्रे शेड्यूल को बनाएं। और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thank you so much.